हेलो एवरीवन, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स पैनिक क्रिएट कर रहे थे, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो रहे थे कि हमारा जनवरी वाला C S E T examination online होगा या ऑफलाइन होगा, हमें घर से एग्जामिनेशन देना है या फिर सेंटर्स अलॉट हो गए, अगर अलॉट हो गए तो कब हो गए, क्योंकि लेस देन 10-15 डेज बचा है और अभी तक इंस्टीट्यूट ने कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं दी है। तो ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ कि सारे कन्फ्यूज़न दूर हो जाए। इस वीडियो के बाद कोई भी कन्फ्यूज़न नहीं रहेगा। जो नोटिस मेरे सामने है ये icsi का ऑफिशियल नोटिस है जो icsi ने 23 दिसंबर को ड्राफ्ट करा था। इस नोटिस के अंदर क्या है, देखो icsi वालों की टाइम टू टाइम मीटिंग्स होती है, जो उनके ऑफिशियल्स होते हैं उनकी मीटिंग्स होती है जिसमें वो वेरियस डिसीजन लेते हैं। तो इस नोटिस के अंदर जो अपने काम का है वो तो थर्ड पॉइंट है, ठीक है। थर्ड पॉइंट के अलावा हमारा कुछ भी इस नोटिस में और कुछ भी काम का नहीं है। थर्ड पॉइंट में क्या लिखा है सब क्लियरली रीड करो। इस नोटिस का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। icsi का ऑफिशियल नोटिस है। इस नोटिस में ये साफ-साफ लिखा है कि हम लोगों ने, that is icsi वालों ने थर्टीएथ जैन 2021 तक, सॉरी थर्टीएथ जून 2021 तक ये जो CSEET examination होता है ये रिमोट प्रॉक्टर्ड मोड से कर दिया है, जिसमें वाइवा नहीं होता। मतलब एक चीज़ है कि हमारा जो एग्जामिनेशन होगा 30 जून से पहले पहले, उसके अंदर जनवरी का अटेम्प्ट भी आ गया और जनवरी के बाद अगर कोई और अटेम्प्ट भी होगा तो वो भी इस नोटिस के थ्रू यही निकल रहा है कि वो एग्जामिनेशन भी ऑनलाइन वे में होगा। ऑनलाइन वे मतलब घर बैठकर होगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू होगा, हमें अपने लैपटॉप और डेस्कटॉप से देना होगा। तो यही बात है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी जल्द आ जाएगा। ये भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन ही है, ये डिसीजन का नोटिफिकेशन है। तो अगर ये icsi का है तो हमें अपने माइंड को इस नोटिस के बाद प्रिपेयर करके रखना चाहिए कि एग्जामिनेशन ऑनलाइन होने वाला है। इसके बाद इंस्टीट्यूट अगर कोई भी नोटिस लाती है तो वो मैं अपने यूट्यूब चैनल पर डाल दूंगा। तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना।